साथियों, कोरोना के इस संकटकाल ने दुनिया के सोचने, समझने, कामकाच करने, खाने पीने, सब के तौर तरीके पुरी तरह से बदल दिये हैं और जिस प्रकार से आपने सेवा की, और सेवा का समाज जीवन पे बड़ा प्रभाव होता है मैं बच्वन में सुना करता था, कि एक सोनार, उसको छोटा मुटा अपने घर में, सोनार के नाते वो अपने घर में काम करते थी और कुछ परिवारों के लिए सोने की चीजे बनाना वगेर अपना चलता था लेकिन उस महास्वई की एक आदत थी वे बाजार से दातुन खरीतते थे सुबह में हम पहले की जमाने में आज ब्रश उप यो करते पहले दातुन करते थे और वो अस्पताल में जा करके वो जो मरीज होता था उसके जो रिस्तेदार होते थे उतनी संख्या गिन करके हर दीन शाम को उनको दातुन दे करके आते थे यही काम करते थे और दिन भर अपना sonar का काम करते थे आप धरान हो जाएंगे एक sonar के रुक में अपने काम के साथ यह दातुन लोकों को मदद करने कर उन्होंने छोटा सा अपने आदत बना थी उस पूरे हीलाके में उनका इतनी चबी थी उनके सेवा भाव की इतनी चर्चा थी कि सोने का काम कराने के लिए लोग कहते हैं अरे भाई यह तो सेवा भावी है उन्हीं क्या सोने का काम करवाएंगे याने करते थे वो सेवा लेकिन अपने आप उनकी एक विश्वस लेता बनी थी उनके अपने के सोने के काम को हर पडिवार के वो विश्वस्त वक्ति बन चुके थे याने हमारा समाज ऐसा है सेवा भाव को सिरफ कुछ पाया कुछ मिला उतने से नहीं उससे भी बहुत अधिक भाव से देखता है और जो सेवा लेता है वो भी मन में ठान लेता है कि जब मौका मिलेगा वो भी किसी की मदद करेगा यह चक्र चलता रहता है और यही तो समाज को प्रिनरा देता है आपने सुना होगा सो साल पहले ऐसी ही बयानक महामारी हुई थी अब सो साल के बाद यह हुई है और कहते हैं कि तब भारत में इतनी जन सेंग्या नहीं थी कम लोग थे लेकिन उस समय भी उस महामारी में दुनिया में जो सबसे ज़्यादा लोग मर गए उन में से हमारा हिंदुस्तान भी था करोडों लोग मर गए थे और इसलिए जब इस बार महामरी आई तो सारे दुनिया भारत का नाम लेते ही उनको डर लगता था उनको लगता था भाई सो साल पहले भारत के कारण इतनी बड़ी बरबादी हुई थी भारत में इतने लोग मर गए थे और आज भारत की इतनी आबादी है इतनी चुनोतियां है बड़े-बड़े एक्सपर्ट ये कह रहे थे और भारत पर सवाल खड़ा करने लगे थे कि इस बार भी हारत बिगड़ जाएगा लेकिन क्या स्थिती बने आपने देखा होगा 23-24 करोड के आबादी वाले हमारा उत्तरप्रदेश और उसके लिए तो लोगों को धेर सारी शंका कुशंकाए भी थी कि ये कैसे बचेगा कोई कहता था कि यूपी में गरीबी बहुत है यहां बाहर काम करने आगए समीक कामगार साथी बहुत है वो दोगज की दूरी का पानन कैसे कर पाएंगे वो कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएंगे लेकिन आपके सैयोग ने उत्तर प्रदेश के लोगों के परिश्रम ने पराक्रम ने सारी आशंकाओं को द्रस्त कर दिया साथियों ब्राजिल जैसे बड़े देश में जिसकी आबादी करीब 24 करोड है वहां यह उत्तर प्रदेश जितना ही बड़ा है वहां करोणा से 65 हजार से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है लेकिन उतनी ही आबादी वाले हमारे यूपी में करीब करीब 800 लोगों की मृत्य करोणा से हुई है यानि यूपी में करोणा से हजारों जिंदगियां जिसकी मरने के संभावना दिखाई जाती थी उसको बचाई गई है आस्तिती ये हैं कि उत्तर प्रदेश्ट ने न सिर्फ संकरमन की गति को काबू में किया हुआ है बल्कि जिने कोरोना हुआ है वो भी तेजी से रीकवर हो रहे ठीक हो रहे हैं और इसकी बहुत बड़ी वज़व आप जैसे अनेक महनभोव की जागरूपता, सेवाभाव, सक्रियता आप जैसे सामाजिक, धार्मिक और परवकारी संगठनों का ये जो सेवाभाव है आपका ये जो संकल्प है, आपके संस्कार है जिसने इस कठीन समय से, कठीन से कठीन दोर में समाज के हर व्यक्ति को कौरोना के खिलाब लड़ाई लड़ने की ताकत दी है, बहुत बड़ी मदद की है